नमस्कार मैं खुशी और आप देख रहे हैं आप पियस समाचार आईए रुख करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर महिलाओं को नहीं लगाने पड़ेंगे अस्पताल के चक्कर मुबाइल पर मिलेगी जांच रिपोर्ट इस विवस्था में सबसे एहम करी है कि जब आप अपनी खून की जांच कराने जाएं तो अपना मुबाइल नमबर जरूर दें उन्नाओं की जला महिला चिकित साले में अब महिलाओं की जांच रिपोर्ट के लिए अस्पताल या जांच के इंद की चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे जांच रिपोर्ट अब सीधा उनकी मुबाइल पर मिलेगी यह विवस्था उन्नाओं की जला महिला चिकित साले में इस वियवस्था में सबसे एहम करी है कि जब आप अपनी खूर की जांच कराने जाए तो अपना मोबाइल नंबर जरूद है जिससे जांच को प्रांद मोबाइल पर एक मैसेज आएगा उस मैसेज में एक यूर्ल दिया होगा जिस पर किलिक करते ही जांच रिपॉर्ट खुल जाएगी इस वियवस्था से उन्नाव की महिलाओं को काफी सहुलित हो रही है जब से भारत देश में मोबाइल आया है तब से देश डिजिटल क्रांती की रहा पर तेजी से दोड़ रहा है चाहे कोई सर्विस बंध हो या बिजनिस में सभी मोबाइल को एक अच्छा दोस् सपून जानकारियां भी अपने मोबाइल में ही लोग रखना पसंद कर रही है उसी किरम में उन्नाव की जिला महिला चिकित साले में इस डिजिटल क्रांती की रहा पर चावते हुए एक अनुखा तरीका अपना है इस तरीके में जो महिला जिला स्पिताल में अपना इलाज कराने आई थी वहाँ पर डॉक्टर खून से संबन देत जो भी जांच उनकी लिखते थे तो इसके लिए उन्हें पहले जांच करानी पड़ती थी और पुनहें जांच रिपोर्ट अगले दिन लेने आना पड़ता था लेकिन उन नाव के जिला महिला चिकित साले में इस थ साती है उस मैसेज में एक यूरल होता है जिस पर क्लिक करते ही मरीज अपनी जांच रिपोर्ट डाउनलूट करके किसी को भी दिखा सकता है वहीं जब भारत ने इस संबन में पैथालीजी की इंचार्ज डॉक्टर तौसिफ हुसें जिबात की तो उन्हें बताया कि जो मुबाइल पर भेज कर पता कर सकती है कि आखिर उन्हें क्या है कौन सी बीमारी है यहीं नई स्विवस्था का लाभी महिलाएं अधिक सदिक उठा रही है उन्होंने पता है कि उनकी पैथालीजी में प्रेगनेंट महिलाएं जातर जांच कराने आती है उनकी सहुलित को ले अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएं